Hello and welcome to UIDHTML guys. जैसा कि हमने पहले बताया था कि एपिसोड नंबर 70 से हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे AngularForm को लेकर के, राइट। ये फॉर्म होता क्या ये आप लोग बखूबी जानते हो, क्योंकि कई बार आपने गवर्नमेंट जॉब के लिए फॉर्म भरा होगा, किसी इंटरव्यू के लिए भी फॉर्म भरा होगा, राइट। आप टिकट के लिए जब कर, बुकिंग के लिए जाते हैं वहाँ भी फॉर्म भरे होंगे। तो ये सारे जो है फॉर्म कैसे बनता है, कहाँ से बनता है, अगर किसी को एच टी एम एल का नॉलेज होगा तो बखूबी जानते होंगे कि फॉर्म होता क्या है, राइट। जिसमें कि input फील्ड होते हैं, रेडियो बटन होता है, चेक बॉक्स होता है, सेलेक्ट बॉक्स होता है, टेक्स्ट एरिया होता है, राइट। बहुत सारे उसमें फील्ड्स होते हैं, राइट। तो उसी चीज़ को हम Angular में कैसे फॉर्म, अ, बनाते हैं वो देखेंगे, राइट। तो अगर हम AngularForm की बात करें तो दो तरह के फॉर्म होते हैं, एक TemplateDriven Form, एक रिएक्टिव फॉर्म, ठीक है। तो ये TemplateDriven Form और रिएक्टिव फॉर्म क्या होता है, सिंपल सिंपल बात रखिए। टेम्पलेट, टेम्पलेट क्या होता है, H T M L, right. Template, H T M L is a template जो कि Angular में होता है। उसके अंदर में फॉर्म के द्वारा लिखा गया कोड, उसके कंट्रोल्स को एक्सेस करने के तरीके को हम कहते हैं TemplateDriven Form। मतलब वो फॉर्म जो टेम्पलेट में ही हम सारा काम करते हैं, बहुत कम कोड होता है जो कि हम टी एस फाइल में करते हैं, राइट। रिएक्टिव फॉर्म को हम सिंपल से कहेंगे कि वो फॉर्म जो टी एस फाइल में ज़्यादा काम करते हैं बजाय एच टी एम एल के, ओके। यस, इन दोनों का इंपोर्ट अलग-अलग होता है, वो भी हम देखेंगे कैसे काम करता है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, आखिर TemplateDriven Form और रिएक्टिव फॉर्म अलग-अलग क्यों किया गया? सिंपल सी बात है, अगर आपको कोई छोटा सा फॉर्म बनाना है जिसमें कि मान लेते हैं दो या तीन फील्ड हो और उसके वैल्यू को रीड करना है और हमें किसी जगह पर भेजना है, चाहे मेल भेजना हो, चाहे डेटाबेस में सेव करना हो, वगैरह वगैरह, तो उसमें हम TemplateDriven Form यूज़ कर लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें नहीं हैं उसके अंदर में। लेकिन जहाँ पर कॉम्प्लेक्सिटी की बात आती है, जैसे कि हमें कोई फील्ड को हाइड कर, आई मीन ऐड करना हो, रिमूव करना हो, उसकी वैलिडिटी को कस्टम, कस्टम वैलिडेशंस डालने हो, वो हम TemplateDriven में नहीं कर पाएंगे। करने के कुछ कर सकते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाता है वो। तो वो, अ, आई मीन कह सकते हैं कि वो हाईली इफेक्टिव नहीं होता है। तो उसके लिए हम रिएक्टिव फॉर्म को यूज़ करते हैं। तो इस चैप्टर में हम स्टार्ट करते हैं TemplateDriven Form को लेकर। तो चलिए चलते हैं कोड में और वहाँ जाके देखते हैं कि TemplateDriven Form हम कैसे बनाते हैं और कैसे वैल्यू एक्सेस करते हैं। ओके ओके, तो हम पहुंच चुके हैं कोड में। तो जैसा देखेंगे आप इस जगह पे लेफ्ट में एच टी एम एल है और राइट में उसका output है। हमने डेवलपर टूल भी ओपन करके रखा है, अगर कोई एरर आया तो उसे भी हम देखेंगे, राइट।
तो हमने एच टी एम एल में क्या लिखा है, सिर्फ एक Form डाला है और कुछ डिव डाले हैं जिसके अंदर में इस तरह का डिज़ाइन आया है और देखेंगे कि लेबल, एक input और स्पैन और जो एरर है और यही सब में रिपीटेड है, कुछ ज़्यादा नहीं है। और लास्ट में देखें input टाइप सबमिट है ताकि Form हम सबमिट कर सकते हैं। Input टाइप बटन नहीं है, सबमिट है, ध्यान रखिएगा। ओके, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं TemplateDriven Form को लेकर के, तो ये Form जो है वो एच टी एम एल एलिमेंट है, लेकिन Angular का जो डायरेक्टिव होता है, एक डायरेक्टिव देता है Angular, जिसमें कि सारा उसका वैल्यू प्रिस्टीन है, टच्ड है, वैलिड है, इनवैलिड है, ये सब डेटा है वो एक डायरेक्टिव के थ्रू आता है। वो डायरेक्टिव क्या है हमारा, NgForm। तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो अगर Form का अगर मुझे पूरा डेटा लेना है तो किसके थ्रू लेंगे? सबसे पहले एक वेरिएबल बनाएंगे और टेम्पलेट वेरिएबल बनाएंगे। तो टेम्पलेट वेरिएबल कैसे बनता है वो सिंपल हम डालते हैं हैश वेरिएबल का नाम अपनी मर्जी से, मैं लिखता हूँ regis form, regis form registration form है, रेजिस Form ये डाल दिया मैंने, राइट। और उसमें क्या डालें, कौन सा डायरेक्टिव, अभी मैंने क्या बोला, NgForm, स्मॉल में एन और जी और एफ कैपिटल होगा, राइट, बाकी कैमल केस में हमारा ये। लेकिन ये NgForm आया कहाँ से, आपके घर से नहीं, इसके लिए भी Angular कुछ देता है, एक मॉड्यूल देता है जिस मॉड्यूल के थ्रू आपको ये मिलेगा। वो मॉड्यूल क्या है, फॉर्म्स मॉड्यूल। और वो फॉर्म्स मॉड्यूल कहाँ से मिलेगा, Angular फॉर्म्स में। और वो हमारा इंपोर्ट होगा कहाँ, इंपोर्ट सेक्शन में, उस कंपोनेंट में, राइट। मैं लिखता हूँ फॉर्म्स मॉड्यूल, ओके, इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, सही, ओके। यहाँ पर आप एरर नहीं देगा, यहाँ पर एरर आप नहीं देगा। आपने यहाँ पे एक चीज़ और देखा, ये इंटरफेस मैंने बनाया है एम्प्लॉय का, ये हम बाद में बताएंगे कि क्यों मैंने बनाया है, ठीक है, इसका यूज़ जब करूँगा तब। तो अब इस केस में अगर देखा जाए, जब हमने रजिस्ट्रेशन Form का वेरिएबल बना के NgForm डायरेक्टिव में सेट कर दिया, सॉरी NgForm डायरेक्टिव को हमने रजिस्ट्रेशन Form के वेरिएबल में सेट कर दिया, तो यहाँ पर इसका डेटा पाने के लिए हम क्या करेंगे, सबमिट तो करेंगे Form को, राइट। तो वहाँ से एक हमको output इवेंट मिलता है, वो क्या है, ng सबमिट, ये पहला ng सबमिट। और ये सबमिट क्या करेगा, तो कौन सा फंक्शन रन करेगा, वही फंक्शन रन करेगा जो आप फंक्शन, फंक्शन रन करना चाहते हैं। तो चलिए हम क्या करते हैं, टीएस फाइल में एक फंक्शन बनाते हैं यहाँ पर, ओके। तो ये फंक्शन क्या है, हम लिखते हैं सबमिट Form, और जब भी सबमिट Form बनाए तो ये हमारा एरर यहाँ से चला जाएगा। ओके, लिखते हैं सबमिट Form, ये बना दिया हमने, ये तो एरर कंप्लीट हो गया। लेकिन सबमिट Form किसके डेटा को दिखाएगा, हाँ ये वही Form का वो वेरिएबल है, तो इसके वेरिएबल को इसके साथ पास कर दिए विदाउट हैश, हैश नहीं जाएगा इसमें। तो हमने यहाँ से पैरामीटर कर दिया है यहाँ से पास, तो पैरामीटर को हम यहाँ से गेट आई मीन रिसीव भी तो करेंगे तो आर्ग्यूमेंट में, तो हम लिखते हैं यहाँ Form ऑब्जेक्ट।
ठीक है, Form OBJ डालते हैं। किस टाइप का डेटा उधर से आएगा, वो आएगा NG Form, क्योंकि NG Form directive है तो NG Form का डेटा आएगा, इसमें एन कैपिटल में होगा, ठीक है, और वो आएगा हमारा Form से, यहाँ से इंपोर्ट हो जाएगा। ओके, ठीक है, ये हमारा बनकर आ गया। अब इसको लिखते हैं, आ, ओके, ये अभी भी कह रहा है कि एरर है, नहीं एरर, अच्छा सेव करना पड़ेगा, सेव नहीं किया था हमने इसको, बस। अब इसको कंसोल डॉट लॉग करते हैं, कंसोल डॉट लॉग, और इसमें लिखते हैं Form OBJ। जब ये Form OBJ लिखेंगे तो सबमिट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि डेटा हमको सबमिट करने पे मिलेगा। चलिए अब हम इसको हटाते हैं और यहाँ से सबमिट करते हैं। जैसे सबमिट के देखें NG Form मिला। अब इसके थोड़ा सा रूम ले लेते हैं इसको, अब देखेंगे सब चीज़ है आपके पास, validators, valid, touched, untouched, status, pristine, pending, path, बहुत कुछ है इसमें। आप सबको अब यूज़ कर सकते हैं। तो अब कैसे जाने, आपने वेरिएबल बनाया, उसको डायरेक्टिव में सेट किया और उसके बाद वहाँ से आपने वो आ, आप आई मीन इसके मेथड्स एंड प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करने के लिए लाइबल हो गए। तो ये तो था हमारा Form लेवल पे, राइट। अब क्या करते हैं इस जगह पर कि अब इसी जगह पर हम input एलिमेंट में यहाँ पर इससे हम डेटा गेट करने की कोशिश करते हैं। तो इसको डेटा गेट करने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, टू वे डेटा बाइंडिंग करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो टू वे डेटा बाइंडिंग के लिए क्या होगा, हम यहाँ पर एक प्रॉपर्टी बाइंड करेंगे और उसके अंदर में हम इवेंट बाइंडिंग करेंगे। तो वो क्या होगा, ngModel। अब ngModel हमने डाला और उसको हम सेट करते हैं फर्स्ट नेम से, फर्स्ट नेम। ये फर्स्ट नेम क्या है, ओके मैं इसको कॉपी करता हूँ, फर्स्ट नेम, एक फर्स्ट नेम का वेरिएबल यहाँ बना लेते हैं, ठीक है। और ये फर्स्ट नेम का वेरिएबल हम क्या है, वो स्ट्रिंग है और उसमें हम डाल देते हैं राकेश, ठीक है, ओके। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं। मैं करता हूँ सेव और इसे भी करता हूँ सेव, एरर तो कहीं नहीं है, हाँ, लेकिन यहाँ पर राकेश आना चाहिए राइट फर्स्ट में, क्योंकि जब ngModel में हमारा सेट हो चुका है फर्स्ट नेम, वहाँ राकेश था, आना चाहिए, नहीं आया। क्यों? क्योंकि वहाँ पर एक एरर है। क्या एरर है देखते हैं कंसोल में, आपको मिलेगा ये एरर, देख रहे क्या कह रहा है कि ngModel is used within the form tag, either the name attribute must be set और फॉर द form. तो ये एक नेम खोज रहा है, आप समझिए ये नेम क्या है। जब भी आप Form सबमिट करते थे HTML में तो आपको नेम प्रॉपर्टी देना पड़ता था ताकि PHP dot net जो भी है उससे डेटा निकाल करके Form को सबमिट कर देता था। तो यहाँ भी आपको वही करना पड़ेगा। हम लिखते हैं नेम और इसको लिख देते हैं फर्स्ट नेम, सेम अभी हमने डाल दिया। और जैसे ही हमने इसको करेंगे सेव, आप देखेंगे यहाँ पर राकेश आ जाएगा और एरर भी यहाँ से चला जाएगा, राइट। देखिए कोई एरर नहीं है और ऊपर से आप, ऊपर आपको राकेश यहाँ पर दिख रहा है। ओके, समझ गए।
यस, लेकिन अब अगर यहाँ से ये तो हमने टीएस फाइल से डेटा ला करके यहाँ तो दिखा दिया, क्योंकि अगर टीएस फाइल में ही तो हमारा सर्वर से डेटा आएगा और वो ला करके हमने यहाँ पर एचटीएमएल में दिखा दिया। लेकिन एचटीएमएल के डेटा को, आई मीन वेरिएबल को एचटीएमएल में ही यूज़ करना पड़ेगा तो क्या होगा? input के डेटा को अगर यूज़ करना होगा तो हमें जैसे Form में वेरिएबल बनाए hash form regist form, input के लिए भी बनाना पड़ेगा। तो मैं इसको लिखता हूँ हैश फर्स्ट नेम, ठीक है। ये मैंने फर्स्ट नेम का डेटा आई मीन यहाँ पर डाल दिया वेरिएबल, लेकिन इसको असाइन किसके साथ करना पड़ेगा? असाइन करना पड़ेगा वही एक और डायरेक्टरी जो कि है ngModel, वो Form के साथ था, ये model के साथ है, तभी ना ngModel यूज कर रहे हैं अंदर में, इसके साथ अटैच कर दिया। करता हूं मैं इसको अब सेव। अब क्या होगा? अब होगा कि देखिए राकेश की जगह पर ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आ गया। वो इसलिए आ गया क्योंकि ngModel का जो टू वे डेटा बाइंडिंग आप कर रहे हैं, ये भी एक वेरिएबल है जो टीएस फाइल में है, और ये आपका टेम्पलेट वेरिएबल जो क्या आपके इसमें आ, क्या कहते हैं टेम्पलेट में है। ये दोनों सेम नेम है, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम है। ओके, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम है। तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट फर्स्ट नेम यहाँ से आपको चेंज कर दे, कोई एबीसी आप डाल दे सकते हैं, हमने फर्स्ट नेम कंट्रोल डाल दिया, ये अब यहाँ पर दोनों का नाम अलग हो गया। अब यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जरा सोचिए कि यहाँ पे आपने फर्स्ट नेम डाला, यहाँ फर्स्ट नेम कंट्रोल डाला, थोड़ा सा नहीं लगता कि फर्स्ट नेम टाइप रहता सेम एकदम फर्स्ट नेम लास्ट नेम ऐसे रहता, कंट्रोल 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 कितना डालते रहे, क्या सेम नेम नहीं डाल सकते? तो यस कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं कि यही जो देखिए, आप अगर सर्वर से कोई डेटा लेंगे तो किसी तरह का डेटा लेंगे ना। अगर एम्प्लॉय का डेटा ले रहे हैं तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम, तो एम्प्लॉय का एक हम लोग model बनाते हैं इंटरफेस के लिए। हमने थोड़ा सा बताया था, ज़्यादा नहीं बताया इंटरफेस को लेकर के अभी, ठीक है। तो इस टाइप का डेटा चाहिए, तो हमने क्या किया, यहाँ से एम्प्लॉय को कॉपी किया और इसको ला करके हम यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेंगे। देखिए आप इंटरफेस बनाइए नहीं बनाइए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चलिए हम बिना इंटरफेस की बना रहे हैं। तो हम लिखे एम्प्लॉय का डेटा, सर्वर से डेटा आएगा एम्प्लॉय, और यहाँ पे आएगा फर्स्ट नेम, ठीक है। मैंने इसको दे दिया first name, this dot first name नहीं, सिर्फ फर्स्ट नेम। तो फर्स्ट नेम में हम अभी डेटा क्या डालते हैं, राकेश, ठीक है, ऐसे डाल दिए। लास्ट नेम में, लास्ट नेम में हम डाल देते हैं कुमार, ठीक है। ईमेल हमारा क्या होगा, ईमेल आईडी डाल देते हैं। इसका नाम हमारा क्या क्या होगा, सॉरी नाम कर रहा हूँ, आई वैल्यू क्या होगा, Rakesh at the rate U I D H T M L dot com. इस तरह का डेटा डेटाबेस से आ रहा है सर्वर से। और मेरा हो गया मोबाइल नंबर है इस जगह पर, तो मैं इसमें डाल देता हूँ मोबाइल नम ऐसे डाला, और वो हमारा क्या होगा, वो नंबर होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस जो भी है। और लास्ट में डालते हैं मैसेज। जरूरी नहीं है कि सब डेटा डाले ही, मैसेज मैं लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो ये तो मैंने पूरा डेटा डाल दिया। अब क्या करेंगे, अगर मैं इसको इंटरफेस को यूज़ करने की कोशिश करूंगा तो कोई भी वैल्यू अगर मिस होगा तो वो देगा एरर। अभी तो सबका सब डेटा है, मैं यहाँ से मैसेज को हटा देता हूँ, ठीक है। देखिए एम्प्लॉय एरर दे रहा ना, क्योंकि वो मैंडेटरी है, आपको डालना ही पड़ेगा। क्या चीज़ मिसिंग है यहाँ पर, मैसेज मिसिंग है, तो इसलिए हमने बोला था कि उस जगह पर एम्प्लॉय इंटरफेस ये सिक्योरिटी के लिए होता है। तो अब यहाँ पे जब हमने डेटा दिया, देखिए यहाँ पे राकेश आ चुका है तो पहले से आ रहा है। अब ये जो फर्स्ट नेम है इसको मैं हटा देता हूँ, कंट्रोल सेव करता हूँ, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट देगा जैसा कि पहले दे रहा था। अब यही फर्स्ट नेम को जो वेरिएबल बनाया मैंने उधर एम्प्लॉय, एम्प्लॉय डॉट कर दूंगा, और जैसे एम्प्लॉय डॉट करूंगा तो ये नाम हो जाएगा चेंज और वो हमारा काम करना शुरू हो जाएगा। समझ रहे हैं? इस तरह से आप कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम क्या करते हैं, बाकी सब का भी वैल्यू हम डाल देते हैं। तो एक सेकेंड के लिए देखिएगा, अब इससे पहले कि मैं सब में डालूं, मैं नेम के साथ ही आपको बताता हूं क्या चीज़ कैसे करना है एरर के साथ, अब क्योंकि एरर भी हमको अब दिखाना है। तो सबसे पहले एरर कब दिखेगा, जब कोई फील्ड रिक्वायर्ड हो, आपको डालना ही डालना है, तो उसके लिए एच टी एम एल फाइव का रिक्वायर्ड आता है, रिक्वायर्ड, ठीक है। जैसे आप रिक्वायर्ड डालेंगे, एक सेकंड, पहले रिक्वायर्ड डालने से पहले आपको Form का स्टेटस बताता हूँ कि Form का स्टेटस क्या है। ये जो Form है इसको हम टेम्पलेट में ही स्टेटस या वैलिड है कि नहीं है वो दिखाता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे गए और लास्ट में यहाँ डालते हैं ऐसे और डॉट वैलिड ऐसे हमने डाल दिया। तो लास्ट में वैलिड है कि नहीं है वो देखते हैं, ठीक है। लोड हो रहा है, देखिए अभी वैलिड है। क्यों वैलिड है? क्योंकि हमने किसी भी Form के एलिमेंट को वैलिडेट करने की कोशिश नहीं किया है, क्योंकि कहीं भी रिक्वायर्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है, राइट। इसमें भी नहीं है, इसमें सिर्फ वैल्यू ला के रख दी है और कुछ भी नहीं किया है। तो जैसे ही आप में से रिक्वायर्ड डालेंगे इस जगह पर, रिक्वायर्ड ट्रू डालने की भी जरूरत नहीं है, रिक्वायर्ड डालने से ऑटोमेटिकली ट्रू हो जाता है, ये फॉल्स हो जाएगा। क्या? Form फॉल्स हो जाएगा। आ जाओ भाई रिक्वायर्ड में, अच्छा ओके, फॉल्स इसलिए नहीं हुआ क्योंकि यहाँ राकेश पहले से फील्ड है। मैं इसको हटा देता हूँ, चलिए ये देखिए नीचे फॉल्स हो गया। पहले डेटा आ रहा ना था वहाँ, आ रहा था वहाँ से, तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ से डेटा आ रहा है। अब इसको मैं कर देता हूँ ब्लैंक, तो ब्लैंक में तो स्टार्टिंग में आपको फॉल्स देगा, ट्रू नहीं होगा।
ठीक है, देखिए फॉल्स है स्टार्टिंग में, पेज रिलोड हो चुका है, राकेश उसमें से हट चुका है, राइट। अब अब लेकिन बटन को तो अभी भी सबमिट कर सकते हैं, तो ये बटन को हमें रोकना पड़ेगा सिक्योरिटी के लेके, फॉर्म के आई मीन Form के स्टेटस को लेकर के, कि किस तरीके से फॉर्म तभी बटन इनेबल होगा जब हमारा रजिस्ट्रेशन Form वैलिड हो। तो इस बिहाफ पे हम क्या करेंगे, अगर मैं बटन पे डाल देता हूँ डिसेबल्ड, चलिए लास्ट में हम यहाँ डाल देते हैं डिसेबल्ड, डिसेबल डाल दिया तो ये ग्रे आउट हो जाएगा क्योंकि इसका सीएसएस मैंने लिखा है, बाय डिफ़ॉल्ट ज़बरदस्ती मैंने इसको डिसेबल किया है। लेकिन इसी डिसेबल्ड को अगर मैं प्रॉपर्टी बाइंडिंग कर दूं किसके साथ, Form के स्टेटस के साथ, क्या रजिस्ट Form डॉट वैलिड, अगर वैलिड करेंगे तो नॉट करना पड़ेगा, वैलिड रहेगा तो डिसेबल्ड हो गया, अदरवाइज इसको इनवैलिड कर देंगे, इनवैलिड। अगर Form इनवैलिड है तो ये डिसेबल रखो, ओके। अगर मैं कह रहा हूँ Form देखिए है ना डिसेबल्ड है, अब यहाँ मैं लेता हूँ इनवैलिड, देखने के लिए इनवैलिड, तो ये हो जाएगा ट्रू क्योंकि Form अभी इनवैलिड है, राइट, सही बता रहे हैं, Form इनवैलिड है इसलिए उसको डिसेबल्ड रखो। होप आप समझ रहे हैं इस जगह पे कि बटन के लिए कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब क्या सीन है कि आज कोई भी बंदा आकर के Form सबमिट ही नहीं कर सकता इसको, है ना। तो एक सिक्योरिटी है कि उसको भरना पड़ेगा। अगर मैं फर्स्ट नेम में राकेश या कुछ वैल्यू डाल देता हूँ, नीचे देखिए इनेबल हो गया, क्योंकि अभी एक को ही मैंने वैलिडेशन में डाला था रिक्वायर्ड को लेकर के। तो अब हम आते हैं बाकी के लेके हम डाल देते हैं रिक्वायर्ड, सब पे रिक्वायर्ड डाल देते हैं। ये कॉपी कर दिया, कंट्रोल सी। अब हम जाते हैं किसमें, अब model अभी इसका जो है सो एम्प्लॉय फर्स्ट नेम रहने देते हैं एक model को, yes last name, last name में जा करके मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ रिक्वायर्ड, और लास्ट नेम का एक वेरिएबल भी बना लेते हैं इस जगह पर, हैश लास्ट नेम, उप्स कुछ गड़बड़ हो गया, डोंट सेव, गलती से चला गया, लास्ट नेम ये भी डाल दिया वेरिएबल, और उसको ngModel के साथ अटैच भी करना है, ठीक है, ngModel last name, okay. और अगर आप ngModel यहाँ पे रख रहे हैं, टू वे डेटा बाइंडिंग नहीं कर रहे हैं, तो आपको ngModel बताना पड़ेगा, राइट, क्योंकि हम टू वे डेटा बाइंडिंग नहीं कर रहे तो ngModel आपको डालना पड़ेगा इस जगह पर, तभी तो उसको आप एक बनाएंगे model. देखिए दोनों में क्या है, हमने टू वे डेटा बाइंडिंग डाला तो एक्स्ट्रा फीचर डाला मैंने कि चलो भैया उसमें डेटा भी डालो और वहाँ से डेटा रिसीव भी करो। अगर आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल एक ब्लैंक Form रखना है, तो आपको ngModel लिखना पड़ेगा जिसको कि आप इस डायरेक्टिव के साथ अटैच करना पड़ेगा, ठीक है। ये भी हमारा हो गया, रिक्वायर्ड भी हो गया। उसी तरीके से मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, ओके। फिर वही नेम नहीं डाला है आपने, तो ये इसमें नेम भी डालेंगे, राइट, नेम, ईमेल क्या है, लास्ट नेम, ये भी डाल दिया, ये सही हो गया हमारा। अब इन तीनों को मैं क्या करता हूँ, उठा के सबके साथ मैं अटैच कर देता हूँ, ठीक है। ईमेल है, ईमेल के साथ भी करते हैं ताकि ये हमारा सही हो जाए। लास्ट नेम ना हो के ईमेल आईडी, ईमेल आईडी डाल दी, ngModel, और इसको करता हूँ email ID, email ID required है, ओके। और ये हमारा किसके साथ हो जाएगा, input हमारा Form कंट्रोल मोबाइल के साथ हो जाएगा, ठीक है। तो मोबाइल के अगर साथ करेंगे तो ये हमारा नेम मोबाइल नंबर नम कर दिया मैंने, और ये हमारा हो जाएगा मोबाइल नम, ये आ गया, रिक्वायर्ड है, ठीक है, मोबाइल नम ये भी हमारा हो गया। नेक्स्ट हमारा क्या है हमारा लास्ट में, यस मैसेज, हम मैसेज के साथ भी इसको यहाँ कर देते हैं, लास्ट नेम ना होकर के मैसेज, और लास्ट नेम ना होकर के यहाँ पर मैसेज और रिक्वायर्ड। कोई दिक्कत यहाँ पर? मुझे लगता है कि आपको कोई दिक्कत होगा। देखिए सब में डेटा हो सकता है डेटा फील्ड अभी नहीं आया क्योंकि टू वे डेटा बाइंडिंग नहीं है। Okay, two way data binding रहता तो वहाँ फील्ड आता, जो कि हमने यहाँ पर पहले से वैल्यू भर के रखे हैं। तो चलिए टू वे डेटा बाइंडिंग भी कर ही देते हैं आपके लिए। तो जब टू वे डेटा बाइंडिंग करेंगे तो ngModel हमारे हमने यहाँ बनाया है, तो model के जगह से रिप्लेस कर देंगे। ये लीजिए, पहले से फील्ड डेटा आएगा ng model employee dot last name, उसी तरीके से हमारा ईमेल आईडी के साथ हो जाएगा। होप देखिए बहुत आसान है, आप सिर्फ पैटर्न देखिए, एक पैटर्न देखिए क्या चल रहा है। हमने ngModel के साथ किया था जब हमको कोई भी Form में कुछ भी नहीं भरना था, ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ तो अब डेटा सर्वर से लाया हुआ दिखाना भी है, ठीक है। तो ngModel के साथ मैंने इसको यहाँ कर दिया डॉट मैसेज, ठीक है। देखिए सबको छोड़ करके बाकी सब में डेटा आएगा, सिर्फ फर्स्ट नेम को छोड़ करके बाकी सब में डेटा फील्ड आएगा, राइट, ओके। तो यस, अब यहाँ पर क्या है, मैं अभी सब का डेटा हटा देता हूँ क्योंकि हमको यहाँ पर डेटा फिल करना है, राइट। इसको नल कर देते हैं और हेलो वर्ल्ड को भी हम ब्लैंक रखते हैं, ठीक है, क्योंकि Form वैलिडेट भी तो करना है। ओके, हाँ, इतना सारा चीज हमने बताया, ठीक है, इस जगह पर। तो अब क्या करते हैं, फर्स्ट नेम को वैलिडेट करते हैं। तो फर्स्ट नेम हमारा क्या है, रिक्वायर्ड, कहाँ गया ये फर्स्ट नेम रिक्वायर्ड। अब इसमें क्या लिखते हैं कि एरर के साथ कि अगर स्टार एन जी if अगर first name first name invalid है, ठीक है, इनवैलिड है, क्योंकि डेटा उसमें नहीं है तो इनवैलिड। अब देखिए ये एरर दे रहा है एन जी इफ का, क्योंकि ये कॉमन मॉड्यूल से आता है एन जी इफ, और कॉमन मॉड्यूल हमारे इस इंपोर्ट में प्रेजेंट नहीं है कहीं पर भी, तो इसको डालेंगे कॉमन मॉड्यूल। ये पुराना वाला है, बेहतर होगा कि नया वाला यूज़ कीजिए, हम नया वाला भी यूज़ करके आपको दिखाएंगे। तो ये बोला कि फर्स्ट नेम इनवैलिड हो तो हमारा एरर दिखाओ, लेकिन ये क्या, ये तो स्टार्टिंग में भी हमारा, स्टार्टिंग में भी हमारा दिख रहा है इस जगह पर, ये तो नहीं होना चाहिए। हमें यह चाहिए कि फर्स्ट टाइम पे नहीं दिखे और बाद में दिखे जब उसको टच करके निकल जाए। तो अब टच, ये देखिए वर्ड बोला मैंने, तो टच क्या होता है, अगर आप किसी फॉर्म को ऐसे क्लिक करके बाहर कहीं क्लिक करेंगे तब जा करके वो टच होता है, राइट। तो हम यहाँ क्या करेंगे, एंड एंड, और यहाँ डालते हैं फर्स्ट नेम डॉट टच्ड। अगर उसको टच करेंगे और इनवैलिड होगा तभी वो दिखेगा, तो ये हमारा गायब हो जाएगा यहाँ से, एंटर फर्स्ट नेम यहाँ से गायब हो जाएगा, हो जाएगा गायब, देखिए हो गया ना। अब मैं इसको क्लिक करूंगा और बाहर क्लिक करूंगा तो आ जाएगा वो, ये है ना ये। तो अब अगर मान लीजिए यहाँ पे टच के जगह पर हम डर्टी कर दे तो डर्टी मतलब क्या होता है, जब तक उसको टा-, टाइप नहीं करेंगे कुछ भी चीज़। अब मैंने क्या किया, क्लिक किया और बाहर क्लिक किया, कुछ नहीं हो रहा है, क्लिक किया, बाहर क्लिक किया, कुछ नहीं हो रहा। जैसे आप टाइप करने लगेंगे और उसको हटाएंगे तब आएगा। देखिए टच्ड और डर्टी में आपने अंतर समझा। ओके, तो मैं इसको भी टच्ड पे रखता हूं, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से रख लीजिएगा, ठीक है। ये अब इसी चीज़ को मैं क्या करता हूँ, सब के इसको नया सिंटैक्स के साथ डाल देता हूँ। क्या वो है, एट द रेट इफ, और यही सब चीज़ उठा करके मैं इफ कंडीशन के अंदर में डाल देता हूँ, और यहाँ से एन जी इफ को हटा देता हूँ, और इस स्पैन को यहाँ से कट करके यहाँ जा करके इसके अंदर में डाल देता हूँ, ताकि हमारा अच्छे से दिखे, राइट। काम दोनों सेम करेगा, कोई दिक्कत नहीं। फॉर्म लोड हो गया, क्लिक किया, टच्ड, एरर आ गया। अब यही चीज़ मैं क्या करता हूँ, जा करके सबके साथ डाल देता हूँ, ताकि हमारा सब काम करना शुरू कर दे, ठीक है। ये आया, स्पैन को यहाँ से कट करता हूँ, ये वाला लास्ट नेम के साथ कर दिया, फर्स्ट नेम को हम यहाँ से लास्ट नेम कर दिए, ठीक है, लास्ट नेम। फिर इसको कॉपी करते हैं ईमेल के साथ, एक्चुअली मल्टी में है तो मैं ईमेल का भी पहले वाले कंडीशन को लेके चलता हूँ। इसको मैं करता हूँ कंट्रोल डी ईमेल आईडी, क्योंकि ईमेल आईडी के साथ अटैच्ड है, और इसको मैं यहाँ से कट करता हूँ और इससे रिप्लेस कर देता हूँ।
ईमेल आईडी सही है या नहीं वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। अब इसे मैं फिर से कॉपी करता हूँ, मैं लेकर जाता हूँ फ़ोन नंबर के साथ। यस, फ़ोन नंबर के साथ गया तो मैं इसको करता हूँ कंट्रोल डी, मोबाइल नम डाल दिया मैंने इधर, और इसको यहाँ से कट करता हूँ और इसके साथ रिप्लेस कर देता हूँ। और लास्ट मेरा बचा मैसेज, सॉरी कॉपी करूँगा, हाँ यहाँ से मैसेज के साथ, तो इसके साथ मैंने इसको डाल दिया, इसको कंट्रोल डी करके मैसेज डाल दिया, और मैसेज का जो भी इसका डेटा था कट करके मैं यहाँ से इसके साथ रिप्लेस कर देता हूँ। होप अब देखेंगे सबका यहाँ से डेटा गायब हो जाएगा, लेकिन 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 रिक्वायर्ड सब में था, लेकिन ये दोनों नहीं जाएगा क्योंकि इन दोनों का एरर हम अभी वैलिडेट नहीं किए हैं। तो फर्स्ट नेम टच किया बाहर एरर, लास्ट नेम टच किया बाहर एरर, ईमेल टच किया बाहर एरर दे दिया, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और मैसेज भी दे दिया। ओके, ये तो आपने समझ लिया। अब हम आते हैं रॉन्ग ईमेल आईडी को लेकर के, ये वाला जो है सो कैसे कर सकते हैं। तो आप सोचेंगे क्या कि यहाँ पर रॉन्ग ईमेल आईडी में अगर जाते हैं तो इसको भी इफ कंडीशन में डाल देते हैं, कंट्रोल सी, और इसके अंदर में हम यहाँ डाल दें और इसके अंदर में हम इसको डाल देते हैं। तो इस कंडीशन में तो देना चाहिए, रॉन्ग ईमेल आईडी वाला भी वैलिडेट हो जाना चाहिए। अब देखिए टच किया, टैप किया, दोनों आ गया, जबकि दोनों हमें नहीं चाहिए। मुझे फर्स्ट टाइम पे डेटा अगर नहीं है तो हमको इंटर ईमेल आईडी है चाहिए, बट अगर डेटा डाले तो उसको चेक करे कि रॉन्ग ईमेल आईडी है उस जगह पर। इसका मतलब डबल वैलिडेटर्स चाहिए इसमें। ओके, तो डबल वैलिडेटर्स कैसे आएगा? पहला वैलिडेटर्स तो रिक्वायर्ड है, तो दूसरा वैलिडेटर जो एच टी एम एल फाइव का आता है वो होता है ईमेल। चेक करिएगा, देखिएगा ईमेल का आता है, आप उसमें ईमेल डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर टाइप ईमेल भी कर सकते हैं कि ईमेल टाइप ही करेगा, टेक्स्ट टाइप नहीं करेगा। तो अब इसमें जब जाएंगे तो वो आप ईमेल के में अगर कुछ टाइप करने लगे तो वो भी एरर देता है एच टी एम एल फाइव का, ठीक है। तो अभी तो मैं Angular का यूज़ कर रहा हूँ, तो अभी टाइप टेक्स्ट रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, टेक्स्ट टाइप होगा, ठीक है। और अब ये सेकेंड वैलिडेटर्स जो है वो एक्चुअली एरर फेज में जाता है। एरर फेज, एरर क्या है कि दो चीज़ का अगर रिक्वायर्ड एक वैलिडेटर कंप्लीट हो गया तो ईमेल चेक करो, ईमेल कंप्लीट हो गया तो पूरा बता दो कि ये वैलिड है। तो यहाँ पर ईमेल डॉट इनवैलिड के साथ काम नहीं करेगा। ओके, तो कैसे काम करेगा? टच दोस्त ठीक है, इनवैलिड के जगह पे होगा ईमेल आईडी डॉट एरर्स। जितने भी एरर्स हैं उसमें चेक करो कि वो हमारा यहाँ पर रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड एरर है और टच्ड है तो वो चेक करो। तो अब यहाँ पे कह रहा है कि पहला चीज़ तो एरर्स जो है वो नल भी हो सकता है। देखिए लास्ट में नल है ना यहाँ पर, ये तो नल चेक के लिए हम बाद में करेंगे। इसके लिए कह रहा है कि ये एक क्या कहते हैं इंडेक्स सिग्नेचर है, तो आप उसको डॉट के साथ नहीं कर सकते हैं, आप इसको ब्रैकेट के साथ एज ए स्ट्रिंग यूज करेंगे तभी वो होगा। अब देखिए क्या एरर दे रहा है। अब ये एरर दे रहा है कि वो possibly comes from index signature must be with, okay नहीं ये तो ठीक है, ये एक्चुअली एरर इसका नहीं है, ये एरर है कि ये नल भी हो सकता है। ठीक है, क्वेश्चन मार्क देंगे सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन मार्क चेक करता है नल के लिए। बहुत गंदे क्या करते हैं, इसको लिखेंगे कॉपी, यहाँ से कॉपी करेंगे और इसको यहाँ पे पेस्ट करके एंड एंड लगा देंगे। ये भी करते हैं लोग, लेकिन एक्चुअली में यहाँ पर आपको इस तरीके से वैलिडेट नहीं करना है। सेफ ऑपरेटर का यूज़ कीजिए Angular का, वो बेस्ट वे है। तो सेफ ऑपरेटर क्या है, ये क्वेश्चन मार्क जो कि नल एंड अनडिफाइंड को चेक करता है। ओके, हाँ, ये रिक्वायर्ड का एरर दे दिया। अब अगर मैं यहाँ से एरर्स को आपको एक बार दिखाऊं कि ईमेल आईडी इस जगह पे जाते हैं और लिखते हैं डॉट एरर्स। अब इसको शो करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे नीचे कुछ एरर दिखाएगा। सबसे पहला एरर क्या दिखाएगा, उस एरर लिस्ट में ऑब्जेक्ट, ओके सॉरी ये ऑब्जेक्ट है तो उसको हम जेसन पाइप के साथ, प्लीज़ अगर पाइप को अगर नहीं पता है तो प्लीज़ पाइप का वीडियो जरूर जाके देखिएगा। तो ये हम हमारा इसके साथ जो अटैच्ड एरर है वो लिस्ट देगा, लिस्ट में दे देगा। अभी पहला क्या है, पहला रिक्वायर्ड ट्रू है, मतलब रिक्वायर्ड का एरर है। लेकिन जब इसके अंदर हम टाइप कर देंगे कुछ भी चीज़, देखिए ईमेल का अभी आ गया, देख रहे हैं, इसको हटा रहे हैं तो रिक्वायर्ड, टाइप कर रहे हैं तो ईमेल, यानी कि दो तरह का हमें मिल गया एरर, है ना। तो अब यहाँ भी चेक करेंगे कि इनवैलिड के साथ ना हो। अगर मैं इसको हटा देता हूँ अभी भी देखिए तो अभी आ रहे हैं दोनों, तो रिक्वायर्ड के साथ तो ठीक है क्योंकि उसमें डेटा ब्लैंक है। अब इसको भी हम इनवैलिड हटा करके यहाँ डालेंगे हम errors, errors dot email type का, और ये ईमेल फिर वही कहेगा इंडेक्स सिग्नेचर से आता है, तो आपको बस यहाँ पर उसको एज अ स्ट्रिंग एरे के साथ स्ट्रिंग यूज करेंगे, और ये वही एरर है कि एरर्स नल हो सकता है तो क्वेश्चन मार्क। अब देख लीजिए क्या जादू है। जब आपने ऐसा कर दिया तो अब जैसे इस पर रिलोड हो चुका है, आप टाइप करेंगे तो सिर्फ बताएगा, और टाइप नहीं करेंगे तो आपको बताएगा कि ओके हमने इसको डाल दिया है, इसको पहले हटाने दीजिए,
आप भी ठीक करके देता हूँ।
सेव करते हैं, नीचे आ रहा था, ये हमने नीचे देखा ही नहीं है, ठीक है, रिलोड हो जाने दीजिए, थोड़ा अच्छा दिखेगा। यस, अब मैंने क्लिक करके बाहर किया तो रिक्वायर्ड का आ गया इंटर ईमेल आईडी, अब दोनों साथ नहीं आ रहा है। और जब टाइप किया तो रॉन्ग ईमेल आईडी, है ना। अगर मैं राइट ईमेल आईडी डालूं at the rate U I D S T M L dot com तो वो सही हो जाएगा, है ना, मज़ेदार। तो आपने इसको वैलिडेट कर दिया इस तरीके से ये, और यही मेन है एरर्स। आपको इसमें रिक्वायर्ड ले लो, ईमेल ले लो, मैक्स लेंथ ले लो, मिन लेंथ ले लो, पैटर्न ले लो, बहुत कुछ है जो आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो सेम इस जगह पर हम आते हैं कहाँ, मोबाइल के साथ। मोबाइल में हो गया, यहाँ पे मैक्स लेंथ और मिन लेंथ का है, तो मिन लेंथ हम डाल देते हैं, मिन लेंथ ये डाल देते हैं कि 10 डिजिट का तो होना ही चाहिए, और मैक्स लेंथ डाल देते हैं। मैक्स लेंथ हम जाते हैं 10 ही होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं टाइप हो सकता है, मिनिमम 10, मैक्स लेंथ 10। तो जरा कॉमन सेंस लगाइए इस जगह पर, अगर मिनिमम 10 उसको चाहिए ही चाहिए तो मैक्स लेंथ तो, मैक्स लेंथ तो उसको टाइप करने नहीं देगा, राइट। अगर मैं इसको टाइप करने की कोशिश करूं तो 10 के बाद नहीं देगा, राइट, ऐड करने के लिए। अभी डिजिट में, अब देखिए अब तो डिजिट में आ रहा है तो इसको और भी पैटर्न में हो जाता है कि इसमें अल्फ़ा न्यूमेरिक नहीं होना, अल्फ़ा नहीं होना चाहिए, न्यूमेरिक होना चाहिए, वो पैटर्न में फिर चला जाता है, वो तो फिर आगे हो जाता है, आप जितना चाहे वही एरर डॉट पैटर्न में डाल करके, ठीक है, वो रे-, रेगुलर एक्सप्रेशंस में चला जाता है। तो हम आपको बेसिक इधर बता रहे हैं कि इस तरह से आप पैटर्न को भी कर सकते हैं, ट्राई कीजिएगा, नहीं होगा तो बताइए कमेंट में, मैं पैटर्न के बारे में भी बता दूंगा उस जगह पर। अब वैसे वो आएगा ही रिएक्टिव फॉर्म के साथ, लेकिन आप अगर बोलेंगे तो ऑब्वियसली बात है स्पेशली उसके लिए बनाना पड़ेगा। तो मिन लेंथ कहता है कि वही एक एरर है कि मिनिमम आप कम नहीं डाल सकते, मैक्सिमम आपको टाइप करने नहीं देगा और मिनिमम आपको चेक करके बताएगा। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, वही इसको कॉपी करते हैं। सबसे पहले रिक्वायर्ड वाला इसको मैं इसमें डाल देता हूँ और यहाँ से मैं ऐसे डाल देता हूँ। तो रिक्वायर्ड वाले के लिए करूँगा क्या, एरर्स, आ, उसके बाद डॉट, और यहाँ करूँगा रिक्वायर्ड, क्यों भैया required R E Q U I R D, हाँ ठीक है, क्वेश्चन मार्क यहाँ डाल देते हैं। ये इस तरह से रिक्वायर्ड होना चाहिए। और दूसरा क्या होना चाहिए, min length error. Max length तो लिखने नहीं देगा, मिन लेंथ को चेक करना है, मिन लेंथ ये। अब देखिए दोनों के साथ कैसे होता है काम, मिन लेंथ का भी लगा दिया और मैक्स रिक्वायर्ड का भी। तो मोबाइल में जाते हैं, टैप करके बाहर आते हैं तो मोबाइल नंबर रिक्वायर्ड है भैया, और टाइप करते जाएंगे तो देखिए जब तक हम 10 तक नहीं पहुंचेंगे तब तक वो हमारा 10 डिजिट का देगा, और जैसे 10 डिजिट होगा तो मैक्स लेंथ उसको लिखने नहीं देगा।
होप आपको TemplateDriven Form को यूज़ करने में मतलब आप समझ गए होंगे कि कैसे होता है। अब इसी जगह आप क्या करेंगे, आप पूरा डेटा फिलअप कर दीजिए और फिर देखिए आपको रिजल्ट क्या मिलता है। मैं यहाँ पे डाल दिया अपना फर्स्ट नेम, ये लास्ट नेम, ईमेल आईडी भी डाल दिया और कुछ नंबर भी डाल देते हैं। ठीक है, ये टेन डिजिट का हो गया। मैसेज हम डाल देते हैं हेलो। ठीक है, अब ये डाल दिया। अब इसको जब सबमिट करेंगे यहाँ पर, जैसे हम नीचे आते हैं और कंसोल में चेक करेंगे, क्योंकि अब तो सबमिट इनेबल हो चुका है, पहले सबमिट इनेबल नहीं था। अब सबमिट जैसे करेंगे देखिए हमारे एनजी फॉर्म आया। अब इसके अंदर क्या चेक करेंगे, वैल्यू। देखिए है ना वैल्यू, जब इसको क्लिक करेंगे ऑब्जेक्ट आ गया और चेक करते हैं, देखिए सारा का सारा डेटा हमारे पास यहाँ पड़ा हुआ है। ठीक है, तो अब यहाँ पे जाते हैं हम, यहाँ जो कंसोल डॉट लॉग थे यहाँ पे वैल्यू कंसोल दोनों का भी कर देता हूँ। बाकी यहाँ तो फिर अब डिपेंड करता है कि आप कौन सा एपीआई कॉल करते हैं, कैसे आप आगे ले जाते हैं उसको। ठीक है, ये इसको करते हैं सेव। ठीक है, अब एक, एक और चीज़ मैं बता ही देता हूँ, उतना टाइम क्या लेना, कि मान लेते हैं कोई भी चीज़ अगर डिसेबल्ड है, अब कैसे करेंगे। जैसे कि अगर मैं मान के चलता हूँ इस जगह पे गए और मैं क्या करता हूँ, लास्ट नेम को डिसेबल्ड कर देता हूँ, चलिए ईमेल को ही डिसेबल्ड कर देता हूँ। तो क्या होगा, input में गया और मैं यहाँ डाल देता हूँ डिसेबल्ड। ज़रा सोचिए अगर डिसेबल्ड है तो क्या रिक्वायर्ड हो सकता है? हाँ हो सकता है ना रिक्वायर्ड। ठीक है, मैंने कर दिया यहाँ पर डिसेबल्ड। अब अगर मैं इसको यहाँ पर टाइप करूँ सब कुछ, तो first name, last name, email disabled है और मोबाइल नंबर भी डाल दिया, मैसेज भी डाल देता हूँ। देखिए डिसेबल्ड पे रिक्वायर्ड होने के बावजूद भी उसने उसको नहीं लिया। इसका मतलब क्या हुआ कि रिक्वायर डिसेबल्ड फील्ड को उसने इग्नोर कर दिया, राइट। अब इसको जब मैं सबमिट करूँगा तो देखिए लास्ट में एनजी फॉर्म तो आया ही आया, उसका जो डेटा था इसमें है कहीं ईमेल फील्ड नहीं है, नहीं है, राइट। लेकिन ज़रा सोचिए अगर आपको मैसेज भेजना हो यहाँ से ईमेल के साथ तो तब कैसे करेंगे? ईमेल के साथ वैल्यू भेजना होगा। अगर ये डिसेबल्ड है, मान के चलता हूँ कि ईमेल आईडी जो हम पहले डेटा वहाँ डाल के भेज रहे थे बाय डिफ़ॉल्ट, इसमें मैं यहाँ से डेटा उधर से सर्वर से आया है और इसको हम, आ, यहाँ से डाल देते हैं। अब इस केस में अगर मैं करूँ तो यहाँ पर ईमेल फील्ड पहले से फिल्ड आउट होगा, ठीक है, डेटा तो है उसके अंदर में। तो चलिए मैं यहाँ से फर्स्ट नेम, यहाँ से लास्ट नेम, ईमेल भरा हुआ है, मोबाइल में जाते हैं, इसको क्लिक कर दिया और इसमें मैं कर देता हूँ हेलो। ठीक है, अब सबमिट करेंगे तो क्या होगा, जो डेटा हम भेज रहे हैं उसमें ईमेल फील्ड तो है ही नहीं। अब ये ईमेल फील्ड आएगा कहाँ से? आहा, यही तो बात है। अब ये ईमेल फील्ड आपको मिलेगा नहीं, जबकि आप वैल्यू तो देख रहे हैं। तो यहाँ पे होता है Form ऑब्जेक्ट, जो आपको Form का डेटा मिल रहा है, वैल्यू से आपको एक्सेस नहीं होगा। यहाँ होगा dot get raw value, get raw value एक फंक्शन है। Okay okay okay, get raw value आपको, सॉरी रुकिएगा ज़रा एक सेकंड के लिए। गेट रॉ वैल्यू अगर मैं यहाँ चेक करूँ इस जगह पर Form के अंदर में, यहाँ पर Form regis regis form dot get raw value. अब ये क्या है, ये हमारा देखिए यही है रिएक्टिव Form और TemplateDriven Form में अंतर। ये क्या कह रहा है कि गेट रॉ जो है वो आपका एनजी Form में अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पे रिएक्टिव वेब Form काम आएगा। रिएक्टिव वेब Form कहता है, रिएक्टिव Form काम आएगा। देख रहे हैं लिमिटेशन, आपको डिसेबल्ड का स्टेट लेने नहीं देगा उस जगह पर। तो उस केस में अगर आपको डिसेबल्ड का भी एक ऑब्जेक्ट के साथ भेजना होता है तब यहाँ पर थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेट हो जाता है। तो कोई नहीं, यहाँ पे हम रिएक्टिव Form भी आगे पढ़ेंगे तो वहाँ जाने की कोशिश करेंगे कि कैसे ये काम करता है। ठीक है, कोई दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। थोड़ा वीडियो लंबा हुआ लेकिन नॉलेज आपको मैंने लगभग कंप्लीट दिया, बस पैटर्न ही बचा उस जगह पर जो कि रेगुलर एक्सप्रेशन में होता है। वहाँ भी एरर डॉट पैटर्न है, एरर डॉट रिक्वायर्ड था, मिन लेंथ था, वहाँ पैटर्न डालना है और वो पैटर्न का जो है सो वेरिएबल उसके साथ कॉमा करके डालना होता है, कौन से वेरिएबल में कौन सा पैटर्न है जो कि टीएस फाइल में होगा। हाँ, तो ये था TemplateDriven Form. तो प्लीज़ बने रहिए हमारे चैनल के साथ, UIDHTML के साथ, और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आपको कुछ नया चीज़ पसंद आया और नया चीज़ सीखने को मिला तो बने रहिए नेक्स्ट वीडियो के साथ, जहाँ की हम शुरुआत करेंगे। यस, आपने सही गेस किया, वो है रिएक्टिव Form, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होता है Angular एप्लीकेशन में, जहाँ पर कि form builder, form array, normal form, ये आई मीन जाएंगे तब समझेंगे ना, अभी क्या मैं बैठ के बोलना शुरू कर दूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।